हेलो एब्रीबन, विल्कम टू आर यूटूब चैनलन माइन वेब क्लासिस इस वीडियो में दसंबलो भिनका टाइप फर्स्ट के सभी प्रस्ण देखेंगे और सभी प्रस्णों को बीदिन सेकेंडों में सॉल्ब करना सीखेंगे तो देखेगा पहला प्रस्ण है निम लिखित में से सबसे बड़ी भिन ग्याद कीजी तो देखे डाइरेक्ट आप्सन से पता करते हैं तो देखे दो बटे तीन, आठ बटे नौ, पांच बटे च्छे और च्छे बटे साथ तो यहाँ पर देखे अंस और हर कंतर समान है मतलब अंस और हर में एक कंतर है यहाँ भी देखे आठ है, यह नौ है तो एक कंतर है यहाँ पांच शे है तो एक कंतर है तो अंस और हर कंतर जब समान हो तो बड़े अंकों से बनी भिन बड़ी होती है तो देखे आठ और नौ, यह बड़े अंक है सेकेंड है, 2 बटे 3, 3 बटे 4, 4 बटे 5 और 5 बटे 6 में से सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन का अंतर ग्याद कीजिए, तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ भी अंसर हर कंतर समान है, क्योंकि 2 बटे 3 है, तो 2 और 3 में 1 कंतर होगा, यहाँ भी देखेंगे, एक अंसर हर में 3 और 4 है, 4 बटे 5 यहाँ भी अंसर हर में 1 कंतर, यहाँ भी एक अंतर है, तो सबसे बड़ी भिन हो जाएगी 5 बटे 6, क्योंकि इस कंडिशन पर बड़े यंगों से बनी भिन सबसे बड़ी होती है, तो सबसे बड़ी लिख लेंगे 5 बटे 6 और सबसे छोटी भिंद इसी में हो जाएगी 2 बटे 3 क्योंकि सबसे छोटे अंक हैं 2 और 3 तो इसको आपस में घटाना है क्योंकि अंतर निकालना है सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिंद का तो देखेगा, यहां पर enter find कर लेंगे, तो देखे, दोनों के हर समान किये जा सकते हैं, यहां पर 6 है, तो इसको भी 6 बनाने के लिए 2 गुणा कर देंगे, तो uns में भी 2 का गुणा होगा, uns वह हर दोनों में किया जाता है, तो देखेगा, यहां पर 5 बटे 6 माइनस, 2 दोनी 4, बटे में तो 2, 3, 6 यहाँ पर अब यहाँ पर देखे हर समान है तो यहाँ पर LCM आ जाएगा 6 और अंस को सीधे सीधे घटा लेंगे 5-4 तो final हो जाएगा 1 बटे 6 इसका solution होगा तो इसका option number C correct है अंगला question देखेंगे question number 3 देखेगा निम निव लिखित में से कौन सबसे बड़ा है तो यहाँ पर देखें अंसर हर का अंतर समान है यहाँ पर 15 बटे 16 एक का अंतर है यहाँ 24 बटे 25 एक का अंतर है अंसर हर में 34 बटे 35 यहाँ भी एक का अंतर है यहाँ 19 बटे 20 एक का अंतर है तो इस condition पर सबसे ब तो यहां पाँच विड्न है एक, दो, तीन, चार, पाच, लेकिन आपशन में तो चार ही भिण दीवें हैं तो डाइरेक्ट आपशन की भिणने लिख लेंगे तो यहां पर देखें, 12 बटे 150 और दोसरी भिणने 3 बटे 15 यहाँ पर अंसरहर का अंतर अलग अलग है यहाँ पर देखे तीसरी भिन्न नव बटे बारा चौथी भिन्न चार बटे साथ तो दो दो भिन्नों की तुलना करेंगे तो पहले फ्रतम दो भिन्नों में पता करेंगे काउन सबसे बड़ा है तो तिरिया गुणा कर लेते हैं तो पंद्रा गुणे 12 करेंगे तो देखिए यहां बैलू लिखेंगे 15 दूनी 30 के सून हासिल 3 15 एकम 15 15 13 18 18 आया यहां पर गेरा गुणे 3 करेंगे 11 33 तो यह छोटा मान है तो इसको कैंसिल आउट कर देंगे इन दोनों में यह बड़ी भिन है 12 बटे गेरा यहां पर देखेंगे इसको कैंसिल आउट करेंगे तो इसको कैंसिल आउट करेंगे इसका मान चोटा है यह फाइनल बारा बटे गेरा बड़ी भिन हो जाएगी तो यहां पर आपसर नमबर यह करेक्ट है इसी तरह इसको पता करेंगे तिरिया गुणा करके दो-दो भिनों को कंपेर करना है पहले क्वेस्टन नमबर 5 है निम्न में से सबसे चोटी भिन संख्या कौन सी है तो देखे यह भिन दी हुई है तो यहां पर डाइरेक्ट यहांपर लिख लिया गया है अब देखिए गई इसके हर समान किये जा सकते हैं, मतलब यह 10,000 है यहांपर 10 जार तो इसको भी 10,000 में 1,000 का गुणा करेंगे, आज यहां पर देखें बैलु चेंज हो जाएगी अंस में ऊपर वाली, यह 1000 का जब एक से गुणा होगा तो यहां तो 1000 प्राप्त होगा फिर यहां 100 का एक से गुणा करेंगे तो यहां 100 वैलू प्राप्त होगी हर समान है सभी कि यहां पर देखेगा 10 का 9 से गुणा करेंगे तो यहां 90 प्राप्त होगा और यह तो 500 अलेडी है तो अब देखेगा जब हर समान हो तो देखे जिसका अंस सबसे छोटा होगा वह भिन्ट सबसे छोटी होगी और जो अंस बड़ा होगा वह बड़ी होगी तो यहाँ पर देखे अंस छोटा है यह 90 यहाँ है तो मतलम 9 बटे 1,000 तो 9 बटे 1,000 देखेगा आप सझ redSON number D में दिया हुआ है तो यह सबसे छोटी भिन है क्योंकि जब हर समान होते हैं तो छोटे अंस वाली भिन छोटी और बड़े अंस वाली भिन बड़ी होती है तो इसको याद रखेंगे यहाँ पर यह एक हजार है तो यह बड़ी भिन कहलाएगी क्योंकि अंस में एक हजार है तो next question देखेंगे इसका question number six है निमलिखित में से कौन सी भिन सबसे बड़ी है तो यहाँ पर देखें चार भिन दी हुई है और answer हर का अंतर अलग अलग है तो इसको direct पहले लिख लेते हैं 8 बटे 19, फिर second भिन है 9 बटे 22, third भिन है 171, यहाँ पर 171 आएगा हमें बड़ी भिन पता करना है तो यह छोटा मान है, यह बड़ा मान है तो इसको cancel out करेंगे इन दोनों में यह बड़ी भिन है फिर इन दोनों का 3 गुणा आपस में करेंगे तो 24 दहम 240, यहाँ 240 आएगा और 12 गुणे 23 करेंगे तो गेरा 33 की 3, हासिल 3 गेरा दुनी 22, 3, 25, 203 पन आया तो यहाँ पर देखिए छोटा मान है तो इसको cancel out करेंगे यह बड़ी भिन है अब आपस में इनकों आपस में compare करेंगे दो भिन बची तो 24 गुणे 8 करेंगे तो देखिए 8 चोग 32 की 2, हासिल 3 आट उनी 16, 16, 16, 3, 19 यहाँ नीचे लिख लेते हैं उपर जगे नहीं है तो 24, 68, 192 और 19 गुणे गेरा करेंगे तो यहाँ पर लिख लेते हैं तो देखिएगा गेरा नहीं है 99, हासिल 9, गेरा एककम, गेरा गेरा 9, 21 तो यहाँ पर सोरी, यहाँ गेरा 9, 20 होगा तो 209 आएगा तो अब इन दोनों में यह छोटा मान है हमें बड़ी भिन पता करना है तो इसको भी कैंसिल आउट करेंगे फाइनली गेरा बटे 24 बड़ी होगी क्योंकि यहाँ पर 209 आया तो गेरा बटे 24 से आपसर नमबर D में दिया हुआ है अगला कोस्चन देखेंगे कोस्चन नमबर 7 है निम लिखी तनपातों को घरते क्रम में लगाएं और कौम सी संख्या सब आखरी होगी तो घरते क्रम में लिखेंगे दूसरी है पांच बटे 7 और यहाँ पर तीसरी है दो बटे 3 और चौती भिन गेरा बटे चौधा अब यहाँ पर दो दो भिनों को कंपेर करेंगे सबसे छोटी भिन पता करना है क्योंकि घरते क्रम में लगाएंगे तो सबसे लाश्ट में सबसे छोटी भिन होगी तो देखे तीरिया गुणा करते हैं 17,7,119 और यहाँ पर 21,5,105 अब यहाँ पर देखेगा आपस में तीरिया गुणा करेंगे 14,28 और 11,33 अब देखे सबसे छोटी भिन पता करना है तो यह बड़ा मान है तो इसको कैंसील आउट करेंगे तो यह छोटी है इन दोनों में देखे बड़ा मान है तो इसको कैंसील आउट करेंगे यह छोटी है अब आपस में इन दोनों का कंपेर कर लेंगे तो देखे 3,15 यहाँ पर लिख लेंगे 7,20 यहाँ पर यहाँ पर देखे 4,21 दी हुई है आपसन में हैं 3 बटे 16, 4 बटे 20 और यह तीसरी भिन्ह 1 बटे 8 लास्ट में 2 बटे 12 अब दो दो भिन्हों का compare कर लेंगे तो 20, 23, 60 यहाँ पर प्राप्थ हुआ 16, 64 तो बड़ी पता करना तो छोटा माने तो cancel out करेंगे क्योंकि बड़ी भिन्हें तो यह बड़ी हो गई इन दोनों में इन दोनों में पता करेंगे 12 एक कम 12 और 8 दूनी 16 तो यहाँ पर देखे 12 चोटा माने तो इसको cancel out करेंगे यह बड़ी होगी अब फाइनल लास्ट में इन दोनों का compare करेंगे तो 12, 48 यहां लिख ले हुई हैं तो डाइरेक्ट लिख लेते हैं सीधा सीधा 3 बटे 15, 5 बटे 20, नेस्ट देखे 8 बटे 64 और अंगली भिन्हे 25 बटे 1000 अब यहां पर दो दो भिन्हों का compare कर लेते हैं आपस में तो बड़ी पता करना है तो देखे 20, 23, 60 यहां पर बैलू 60 हाई और 15, 75, 75 अब यहा आपस में तिरिया गुणा कर लेंगे इसका तो 1000 से जब 8 का गुणा होगा तो यहां पर बैलू 8000 हो जाएगी और 64 गुणे 25 करेंगे तो 25, 100 की सुन हासिल 10, 26, 150, 10, 160, 1600 यहां प्राप्थ होगा तो यह चोटा मान है यह बड़ा मान है तो इसको cancel out कर देते हैं क्योंकि बड़ी हैं दोनों भिन तो इन दोनों में पता करेंगे काउंसी बड़ी तो तिरिया गुणा करेंगे तो 64 पंचे तो 5, 20 की सुन यहां नीचे लिख लेते हैं हासिल 25, 32, 32, 320 हाया फिर यहां पर 28, 160 हो जाएगा तो यहां पर यह चोटा मान है तो यह cancel out करेंगे फाइनली 5, पाज बड़ी होगी तो आपसर नमबर यह करेक्ट है अंगला कोस्टन देखेंगे कोस्टन नमर टेन है नीचे दी गई भिनों में सबसे चोटी बिन कौन सी है तो यहां देखें 4 भिन दी हुई है तो दो दो भिनों का compare करेंगे पहले लिख लेते हैं 4 भिन तो 4 बटे 9, 5 बटे 4 इन ही भीनों को लिख लेंगे फिर यहां पर 3-8 और यहां 6-7 अब दो बिनों का कंपेर करना है तो तीरिया गुणा करेंगे 4-4-16 और 9-45 तो यहां पर छोटी भीन पता करना है तो यह कैंसिल आउट करेंगे क्योंकि बड़ा मान है तो यह छोटी होगी इन दोनों में compare कर लेंगे तो तीरिया गुणा करना है तो आठ चोग बत तीस यहाँ पर आएगा और नौ तरीक सथाइस है तो देखे यह बड़ा मान है यह छोटा मान है तो यह इसको cancel out करेंगे क्योंकि छोटी भिन पता करना है तो final 3 बटे 8 छोटी भिन होगी तो आपसन नमबर अंगला question देखेंगे question 11 है निम लिखित में से कौन से भिन सबसे बड़ी है तो यहाँ पर चार ही आपसन दिये हैं तो दो आपसन यहां पर ले लेगे दो दो संख्याएं तो देखेगा 29 बटे 77 सेकेंड भिन है यहाँ पर आठ बटे 21 फिर थर्ड है पांच बटे 14 और फोर 209 आया गुणा करने पर 21 का उन्तिस से अब 77 गुणे 8 कर लेते हैं तो यहाँ पर देखे 8 सते 56 की 6 हासिल 5 8 सते 56 55 61 तो 616 आया अब सबसे बड़ी पता करना तो यह छोटा माने तो इसको कैंसील आउट करेंगी यह बड़ी हो गई अब इन दोनों में compare कर लेते हैं तो देख 50 बड़ा माने यह छोटा माने तो इसको कैंसील आउट करेंगे तो यह बड़ी होगे इन दोनों में अब आपस में इनका compare कर लेते हैं तो तिरिया गुणा करेंगे देखे 48 48 की 8 यहाँ पर लिखेंगे और हासिल चार आर्चंगर 44 बामन तो यह 528 आएगा और यहाँ पर इ किस बड़ी भिन्ध है चारों भिन्ध में तो इसका आपस सबसे चोटी भिन्ध संख्या कौन सी है तो देखेगा यहाँ पर पांच भिन्य दी है एक दो तीन चार पांच तो आपस से डाइरेक्ट उठा लेंगे यहाँ पर भिन्यों को सकते हैं इस बाली वाइलू को 5 बट करेंगे चोटी भीन पता करना देखेगा 19 चक्का 114 यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर 36 पंचे तो देखे 5 चक तीस हासिल थीन और 15 तीन अठारा 18 अब यहाँ पर छोटा मान देखे देख लेते हैं कि इन दोनों में छोटा भीन कौन सा है तो गेरा नहीं है निन्यानवे हासिल नव गेरा एकम गेरा गेरा नव बीस तो 209 आ गया और 36 गुणे च्छै करेंगे तो 216 का 216 होता है तो छोटी संख्या पता करना तो यह तो बड़ा मान है यह चोटा मान है तो इसक इन दोनों में सबसे बड़ी भिन कौन सी है तो यही भिन लिख लेएंगे पहले आठ बटे चछे फिर यहाँ पर देखे च्छे बटे चार फिर यहां पर लिखा है पांच बटे तेन नेश्ट नव बटे पांच अब दो-दो भिन्नों का कंपेर कर लेते हैं बड़ी भिन पता करना है तो देखे आठ चोग 32 और यहां पर आएगा 66 36 तो यहां पर 36 बड़ा मान है तो इसको कैंसिल आउट करेंगे यह बड़ी भिन है इसका आपस में तीरिया गुणा करेंगे पांच पच्चम 25 नौटरीक 27 तो यह 25 छोटा मान है यह बड़ी भिन होगी तो इसको कैंसिल आउट करेंगे यos बड़ा है तो अब मेंस पता क्रेंगे तो देखे गा इनदोनों में पता करेंगे क्यों स्टी तो बिस्तयाँ 60 और यहां पर आएगा पंद्रा पना प्टि creation तो देखे बड़ा मान है तो इसको cancel out करेंगे छोटी भीन यह हो गई इन दोनों में आपस पता करना है तो 1000 का जब 8 से गुणा करेंगे तो 8000 होगा और 64 गुणे 25 करेंगे तो यहां 25, 4, 100, 9, 10, 10, 15, 10, 10, 11, 16, 100 यहां प्राप्त होगा तो यह बड़ा मान है तो इसको cancel out करेंगे क्योंकि छोटी भीन पता करना तो यह छोटी हो गई अब आपस में इन दोनों को compare कर लेंगे क्योंकि इन दोनों में कौन छोटी है तो देखे 1000 का जब 3 से गुणा करेंगे तो यहां 3000 यहां नीचे लिख लेते हैं और 15 गुणे 25 करेंगे तो 15, 15, 75, 75 की 5, 67 और 15, 30, 37, 37 तो 375 प्राप्त होगा तो मतलब आप इन दोनों में यह छोटा मान है तो इसको cancel out करेंगे फाइनली 25 बटे 1000 यह सबसे छोटी भिन है आपसर नंबर B करेंट होगा अंगला कोस्टन देखेंगे कोस्टन नंबर 15 है निम लिखित में से सबसे नियूनतम कौन सा है मतब सबसे छोटी भिन कौन सी है तो यह देखे यह भिन लिखी हुई है तो यहाँ पर यह लिख लिया गया है अब यहाँ पर देखें अंस समान है तो जब भिनों के अंस समान हो तो बड़े हर वाली भिन सबसे चोटी होती है और चोटे हर वाली भिन सबसे बड़ी होती है तो सबसे चोटी भिन इसमें पूछता है नियूंतम तो यही होगा तीन बटे गेरा क्योंकि इसका हर बड़ा है तो option number C correct है, इसको direct सीधा बताया जा सकता है, अंगला question देखिएगा, question number 16 है, निम लिखित में से सबसे नियूंतम भिन ने कौन सी है, तो यहाँ पर देखिएगा, अंसर हर का अंतर समान है, लेकिन यहाँ पर नियूंतम भिन इससे नहीं निकाला जा सकता, तो 2-2 भिन लिख करेंगे, 6-5, 4-3, 3-2, 5-4, तो यहाँ पर देखिए, 2-2 भिनों का compare करेंगे, नियूंतम पता करना, तो 6-3, 18 और यहाँ पर 5-20, तो इसमें नियूंतम यह वाला है, तो इसको cancel out करेंगे, इन दोनों में देखिए, 4-3-12, और 5-2-10, तो नियूंतम यह कहलाएगा, तो इस cancel out करेंगे, 6-5, नियूंतम होगा, option number A correct है, अगला question देखेंगे, question number 17 है, निम लिखित में से कौन सी सबसे बड़ी भिन है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ भी अंतर समान है, अंस और हर का, यहाँ पर 4-5, एक अंतर है, यहाँ भी एक अंतर है, यहाँ भी एक अंतर है, ल बड़ी होगी, मतलब 7-8, क्योंकि अंस और हर कांतर समान है, और यहाँ पर हर सम में बड़ा है, तो मतलब हर कमान बड़ा होना चाहिए, यहाँ पर याद रखेंगे, तो option number D correct है, इसको direct option से ही solve करना है, अंगला question देखिएगा, question number 18 है, 5-8, 3-4, 13-16, 7-12 में सबसे छोटी बड़ा है, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, 5-8, फिर यह लिखा है, 3-4, अंगली बड़ा है, 13-16, और लास्ट में है, 7-12, अब यहाँ पर दो-दो भिनों में compare करेंगे, छोटी बड़ा करना है, तो देखे, 5-4-20, और यहाँ पर आ जाएगा, 8-3-1-4, तो छोटी बड़ करना, तो इसको cancel out करेंगे, यह चोटा मान होगा, इन दोनों में compare करेंगे, 16-112, यहाँ पर 112 आएगा, फिर 12-36, हासिल 3, 12-1, 12-3, 15-15, तो छोटा मान ने देखेगा, यह वाला है, तो इसको cancel out करेंगे, क्योंकि छोटी बड़ा करना है, और आपस में last में compare करेंगे, यह दो भिनों में कि छोटा कौन सा है, तो 12-5, 60 गुड़ा कर लेंगे, और 8-6, तो यहाँ पर देखे, 60 बड़ा मान हो, इसको cancel out करेंगे, सबसे छोटी बड़ा होगी, यह आपसर नमबर D correct है, अंगला question देखेंगे, question 19 देखेंगे, निम लिखित में से सबसे छोटी बड़ा कौन सी है, तो यहाँ पर देखे, अंस और हर का अंतर समान है, 3-1-4, यहाँ 4-1-5, 5-1-6, 6-1-7, और हर सम में बड़ा है, तो इसमें डाइरेक्ट सीधा सीधा बताएंगे, छोटी बिन पता करना है, तो छोटे अंको सी बनी बिन सबसे छोटी होगी, जब अंस और हर का अ हो, तो यहाँ पर आपसन नंबर A करेक्ट है, बड़ी पूछता, तो बड़े अंको सी बनी बिन सबसे बड़ी होती, आपसन नंबर D करेक्ट होता, यहाँ छोटी पूछा है, इसलिए अपसन E करेक्ट है, next question है इसका question number 20 है निम लिखित में से कौन सी सबसे चोटी भिण है तो सबसे चोटी भिण पता करना है तो यहां भी देखे यह इस भिण को छोड़ दें तो यह तीनों भिणों में अंसा और हर कंतर समान है पांच एक च्छा एक कंतर है यहां दो एक तीन एक कंतर है चार एक पांच करके तो आपस में जब तीरिया गुणा करेंगे तो तीन त्रकन नाओ और यहां पर पांच दूनी दस तो यहां पर देखेगा आप सबसे चोटा पता करना है तो यह दस बड़ा मान है तो इसको कैंसिल आउड कर देते हैं तीन बटे पांच सबसे चोटी भिण होगी तो आ सकते हैं 105 1212 है तो यह देखेगा दोनों में कामनольше साथ 7 से कैंसिल wrth करेंगे तो साथ eerकां साथ 3 35 25 इसको भी साथ से कैंसिल आउट करेंगे साथijn कांसाथ 3 22 यह पर तो सी IPS 8 टाइब में और सेकेंड टाइब भी आपको जल्दी उपलब्द करवा दिये जाएगा चैनल के प्लेलिस्ट में बिजिट करके आप वहां से सभी वीडियो फाइंड कर सकते हैं और इसी तरह आपको इजी मैथेड मिलेगा प्रत्येक सवाल का और इस वीडियो को आप लोग ज रेलबे की तैयारी कर रहे हैं रेलबे की सभी भरती परिच्छाओं के लिए ये पुस्तक बहुत ही मातपूर है